नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं NTA UGC NET जून 2020 के EXAM का EDUCATION SUBJECT का CUTOFF और जिसका पेपर कोड है 009। और हम आपको बता दें कि आपका NTA UGC NET जून 2020 के EXAM का ऑफिशियल आंसर की जारी हो गया है और आप NTA UGC NET के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके अपना question paper and response plus official answer key देख सकते हैं और मैच करा सकते हैं कि आपने EXAM में कितना करेक्ट आंसर दिया। और हम आपको बता दें कि आज की वीडियो का जो EDUCATION SUBJECT का CUTOFF लाया गया है, यह एक अनऑफिशियल CUTOFF है जो कि मोस्ट एक्सपेक्टेड CUTOFF है और ये बनाया गया है आपके प्रेजेंट EXAM के question paper plus difficulty level के आधार पे प्लस एस्पिरेंट्स के फीडबैक के आधार पे। और इसको और भी वैलिड बनाने के लिए कोशिश किया गया है आपके प्रीवियस EXAM के क्वेश्चन पेपर का difficulty level plus official cut off उसको भी लिया गया है, जिससे कि आपका ये CUTOFF ज़्यादा स्ट्रांग हो और अगर आपका स्कोर इसके पास होता है तो आपके चांसेस EXAM में ज़्यादा रहेंगे जेआरएफ के और नेट के। यह एक एवरेज स्कोर है, ठीक है। तो इसके आधार पे कोई आपको अभी स्ट्रॉन्ग डिसीजन नहीं लेना है, वेट करना है अपना जब तक कि ऑफिशियल CUTOFF ना आ जाए, ऑफिशियल आपका रिजल्ट अनाउंस ना हो जाए। बस आपके लिए ये जारी किया जा रहा है ताकि आप लोग थोड़ा सा सेफेस्ट फील करें जब तक कि आपका ऑफिशियल CUTOFF और आंसर या कहें रिजल्ट ना आ जाए। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं आपके CUTOFF के ऊपर और बातें करते हैं साथ ही साथ पेपर वन का भी। देखिए आपका EXAM में जो पेपर वन हुआ था उसमें अगर आप देखेंगे तो हमने जो आपके क्वेश्चन पेपर को देखा है तो उसमें टीचिंग एप्टीट्यूड से क्वेश्चन बहुत अच्छे पूछे गए हैं, आपके रिसर्च से क्वेश्चन पूछे गए थे, आपके इंडियन जो लॉजिक है उससे क्वेश्चन पूछे गए थे, फैलेसी से क्वेश्चन पूछे गए थे, स्केयर ऑफ ओपोजिशन से क्वेश्चन पूछे गए थे, डीआई तो आपका था ही, आपका परसेंटेज से क्वेश्चन पूछा गया था, ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन पूछा गया था, आपके कंप्यूटर का जो मेमोरी है उससे क्वेश्चन पूछा गया था, कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन पूछे गए थे, आपके कम्युनिकेशन से क्वेश्चन पूछे गए थे, आपके इन्वायरमेंट से क्वेश्चन पूछे गए थे जिसमें पेरिस एग्रीमेंट ईटीसी से क्वेश्चन पूछे गए थे एंड आपके पॉल्यूशन से क्वेश्चन पूछे गए थे, आपका हायर एजुकेशन से क्वेश्चन पूछा गया था जिसमें NITI Aayog, Sankalp project and ancient university से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो एक देखा जाए तो अच्छा पेपर वन का देखा जाए तो यहाँ पे मिश्रण किया गया था क्वेश्चन का, ठीक है। तो इसके आधार पे देखा जाए तो पेपर वन ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था, बताया जा रहा है कि डीआई तो आपका बहुत ही ईजी था। तो उसके आधार पे देखा जाए तो प्रीवियस के जो EXAM हुए थे और उसका जो आपका ऑफिशियल CUTOFF गया था उसके आधार पे देखा जाए तो आपका CUTOFF बहुत ज़्यादा लो नहीं जाने वाला। हाँ, कुछ ज़रूर प्रीवियस EXAM के तुलना में CUTOFF लो जाने वाले हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा लो नहीं जाएंगे, ठीक है। तो इसके आधार पे अब की बार आपके जो CUTOFF बनेंगे, सबसे पहले अगर बातें करें अनरिजर्व कैटेगरी की, तो आपका 63% से ऊपर जिनका स्कोर जा रहा है उनके ज़्यादा मैक्सिमम चांसेस रहेंगे junior research fellowship and assistant professor का, यानी कि J R F plus NET का। अगर आपका स्कोर 55% जनरल कैटेगरी की बात कर रहे हैं, 55% या 54% से ऊपर जा रहा है तो आपके चांसेस रहेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर के। इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन यानी कि ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की बात करें तो 60 प्लस अगर आपका स्कोर जा रहा है तो आपके चांसेस अच्छे रहेंगे NET plus J R F के। एंड 53 कहें या 54 से ऊपर आपके स्कोर जा रहे हैं तो आपके चांसेस बहुत अच्छे स्ट्रांग रहेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर के। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो 58 कहें या 60% से ऊपर आपका स्कोर अगर जाएगा तो भी आपके चांसेस रहते हैं जेआरएफ के और नेट के। और 51 कहें तो इससे ऊपर के ही चांसेस आपके पास रहेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर के। एससी कैटेगरी की बात करें तो 57 से ऊपर के स्कोर आपके लिए काफ़ी सेफेस्ट रहेंगे जे जे आर एफ के लिए, नेट के लिए। एंड 49 और 50 से ऊपर के आपके स्कोर रहेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, बहुत ही बढ़िया। एसटी कैटेगरी की बात करें तो 57% से ऊपर का अगर आप लोग स्कोर लाते हैं तो आपके चांसेस बहुत अच्छे रहते हैं नेट के, जे आर एफ के। प्लस 49% से ऊपर स्कोर अगर आप ला रहे हैं तो असिस्टेंट प्रोफेसर के आपके चांसेस मैक्सिमम बनेंगे इस EXAM में। पर्सन विथ डिसेबिलिटी यानी पी डब्ल्यू डी कैटेगरी की बात करें तो इसमें बहुत सारे सब कैटेगरी आ जाते हैं, तो इनका अगर एवरेज कहें तो 44% से ऊपर अगर आप लोग जाते हैं तो आपके चांसेस बहुत बढ़िया रहेंगे जे आर एफ के। एंड 39% से नीचे के चांसेस बहुत कम रहेंगे आप लोग के जितनी भी कैटेगरियां हैं उसमें अगर आप लोग 39 से नीचे जा रहे हैं तो आपके चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो 39 से ऊपर आप लोग जितना करेंगे तो आपके चांसेस रहेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, ठीक है। तो आज की वीडियो में सभी कैटेगरी पे बात हो गई है और इसके आधार पे कोई डिसीजन मत लीजिएगा, सैड मत होइएगा। अगर आप लोग का स्कोर इससे 3 या 4% नीचे जा रहा है तो आप लोग अपना प्रिपरेशन मत रोकिएगा, जारी रखिएगा। ये मेरा आपको थोड़ा सा कहें तो सलाह है, अगर आप लोग मानते हैं तो आग, आगामी EXAM में आप 100% क्रैक करेंगे जे आर एफ एंड नेट, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, और जब तक कि नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट नहीं लाते हैं तब तक thanks for watching educational channel और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।